अपनी इस उंगली पर तेल लगाकर अपने पूरे शरीर की ऑयलिंग कर लीजिए। किन खास अंगों की ऑयलिंग करनी है आपको, आज के वीडियो में यही बता रही है आपकी डॉक्टर Uma Shree. वीडियो पूरा देखिएगा और अगर जानकारी पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है। आज भी आपका स्वागत पूरे मन से कर रही हूं। आशा करती हूं मेरे सब्सक्राइबर खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा उनके साथ में रहती है, वो सदा तरक्की करते रहें और पनपते रहें। तो आज का वीडियो बहुत ख़ास है। अगर आप आज पहली बार डॉक्टर Uma Shree चैनल से जुड़े हैं, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन दबा लीजिए और ऑल पर क्लिक करिए, जिससे इसी तरह की बेहतरीन जानकारी आपको भविष्य में प्राप्त हो सके और आप तरक्की कर सकें, माला माल बन सकें, आपकी सात पुश्तों में धन की कमी कभी भी ना आए। ऐसे उपाय आज आज के बताने वाली हूँ। अगर आपने पूरी शिद्दत से इसको किया तो कोई कारण नहीं कि आपकी बरकत ना हो। आपकी बरकत ज़रूर होगी, आपके घर में पैसा ज़रूर आएगा और आप पाई पाई को मोहताज अगर हो है हो रहे हैं, मतलब रंक हैं, तो आप एक बादशाह की तरह ज़िंदगी बसर करेंगे। राजसी वैभव आपकी ज़िंदगी में तुरंत आएंगे। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मित्रों, हमारी जो मध्यमा उंगली होती है वो शनि की उंगली कही जाती है, वो भाग्य की उंगली भी कही जाती है, क्योंकि उस उसके सिरे में भाग्य रेखा पनपती है और वो शनि पर्वत पर पहुंचती है भाग्य रेखा। भाग्य रेखा का उद्गम कहीं से भी हो सकता है, लेकिन वो जनरली शनि की तरफ अट्रैक्ट होती है और शनि रेखा भी इसलिए इसे कहा जाता है। तो मध्यमा उंगली से आपको तेल लगाना है और कोई ख़ास अंग हैं जिन पर आपको ऑयलिंग करनी है। जैसे गाड़ी में ऑयलिंग की ज़रूरत पड़ती है, इसी तरह से हमारा जो शरीर होता है उसमें भी ऑयलिंग करनी चाहिए। और ऑयलिंग करने से आपका शनि जो होता है आपको दुष्प्रभाव देना बंद कर देता है, क्योंकि खुरदरापन त्वचा का ख़त्म हो जाता है, रूखापन त्वचा का ख़त्म हो जाता है और रूखापन रोगों का कारण होता है जो आपकी ज़िंदगी में पनप जाता है। तो आपको क्या करना है, मध्यमा उंगली में कोई सा भी तेल आप ले लीजिए और उनको अपने कान में डालिए। कान में तेल एक शगुन मात्र का आप, आपको डालना है, मतलब आपने तेल का प्रयोग अपनी बॉडी पे कर लिया। आपको अपने माथे पे भी तेल लगाना चाहिए, अपनी स्किन पर भी तेल लगाना चाहिए और अपने ना, नासिका को जो जो छिद्र होते हैं उनमें भी अगर आप तेल डालते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होता है। लेकिन घी का प्रयोग भी आपके अनेक रोगों से बचाता है, तो घी का प्रयोग भी आप, शुद्ध गाय का घी भी आप इस नाक में डाल सकते हैं।
लेकिन इस, इसमें आपको नाक में घी डालने से पहले आपको ज्योतिषीय सलाह लेनी चाहिए और चिकित्सीय सलाह भी आपको लेनी चाहिए नाक में, अगर आप घी का प्रयोग कर रहे हैं। वैसे नाक में घी का प्रयोग नुकसान नहीं करता, लेकिन एक लिमिट होती है और एक निश्चित मात्रा में ही आपको यूज़ करना चाहिए। आपकी जो नाभि होती है वो बहुत ख़ास होती है, क्योंकि बच्चा जो जब जन्म लेता है वो अपना संपूर्ण आहार माता की नाभि के द्वारा ही ग्रहण करता है। मतलब नाभि इतनी कमाल की होती है कि जैसे बिल्ली की जो जेर होती है वो बहुत पैसे वाला बना देती है अगर आप उसको प्राप्त कर लेते हैं। बिल्ली की नाल बहुत चमत्कारी होती है। उसी प्रकार से मनुष्य की नाल का जो प्रयोग होता है वो भी अथाह धन संपदा प्राप्ति के लिए तंत्र क्षेत्र में क्रिय किया जाता है, क्योंकि जो बच्चे की जो नाल होती है माँ से जुड़ी हुई होती है और उसको भी अलग किया जाता है। और कई लोग ना मतलब नाल को संभाल के रखते हैं, क्यों जो लोग नाल को संभाल के रखते हैं उनके घर में बहुत सारा पैसा आता है एक समय के बाद में, एक समय के बाद में ही पैसा आता है, लेकिन प्रारंभ में बहुत ज़्यादा कष्ट उनको भुगतने पड़ते हैं, क्योंकि जो नाल होती है उसकी विधिवत पूजा की जाती है और अगर सही ढंग से उसको ना रखा जाए तो बहुत से कष्ट जीवन में आ जाते हैं। आपको अपने सीने पर भी जो ऑयल होता है वो उससे मसाज करनी चाहिए और ऑयल से मसाज करने से आपकी समृद्धि होती है, पुष्टि होती है। ऑयल पुष्टिकारक माना गया है और ऑयल से जो दीपक जलाया जाता है उससे घर में पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है। लेकिन यहाँ शरीर की ही चर्चा हो रही है तो बॉडी मसाज अगर आप कराते हैं अपने पति से तो आपका शुक्र अच्छा होता है, आपके बृहस्पति भी अच्छा होता है। इसी प्रकार से आप अपने पति की अगर बॉडी मसाज करते हैं तो आपको भी बहुत फ़ायदा होता है। बच्चों की बॉडी मसाज जनरली कोई मसाज वाली से कराते हैं, लेकिन अगर आप अपने बच्चे की मसाज भी खुद करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा और आपकी जो संतान है वो आपका नाम रोशन करेगी, ऐसी स्थिति आपके सामने आ जाएगी। तो ऑयलिंग बहुत ज़रूरी है और आपको पता है कि मुंह में ऑयल भर के क्रिया की जाती है जो पुष्टिकारक होती है, जो समृद्धि भी देती है और स्वास्थ्य को भी उत्तम बनाती है। ऑयल पुलिंग पे आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे और आप इस चीज़ को समझ चुके होंगे। तो शनिवार के दिन आप ऑयल पुलिंग की क्रिया करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होता है। इससे आपका स्वास्थ्य तो उत्तम रहता ही है, आपके घर में निश्चित रूप से धन संपदा भी व्याप्त हो जाती है। जहां आपके अंडर आर्म्स के बाल होते हैं उनको साफ़ करके आप अगर मसाज करते हैं उस जगह पर तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जिस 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 जगह भी आपके बाल हैं उनको हेयर रिमूवर करके और आप मसाज करते हैं तो बहुत फ़ायदा आपको कुछ ही दिनों में मिलने लगता है और आपकी आर्थिक सम, सम, उन्नति होती है और आर्थिक समृद्धि भी आपकी होती है। तो इतना सारा पैसा आपके पास आ जाता है जिसकी कोई होड़ ही नहीं है। तो आज का वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो तो लाइक करना, शेयर करना, ऐसी जानकारी सबसे शेयर करनी चाहिए और कमेंट सेक्शन में आके बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, इससे आपको कितना फ़ायदा हुआ। आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।